यूट्यूब चैनल Sarkari भारत। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर अब बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है इस चैनल पर सीटेट की तैयारी कराई जाती है और सीटेट यानी कि central teacher eligibility test, CTET की तैयारी करने वाला प्रत्येक स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ा हुआ है। बहुत सारे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, लगभग पचास हज़ार की हमारी फिफ्टी के की फैमिली लगभग हो चुकी है। तो आप भी अगर सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, सीटेट यानी कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, या फिर किसी स्टेट वाइज जैसे यूपी टेट, या फिर आप रीट की तैयारी कर रहे हैं, पंजाब टेट की, हरियाणा टेट की, बिहार टेट की तैयारी कर रहे हैं और केबी वगैरह की, डी ट्रिपल एस बी वगैरह की, सुपर टेट वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, तो अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये चैनल टीचर बनाता है। जी हाँ, और बिल्कुल फ्री में यहाँ पर पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाई जाती है। आप कमेंट बॉक्स में लिखकर कोई भी पीडीएफ मांग सकते हैं, क्लियर है, फ्री में मिलती है। तो पीडीएफ भी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा, बस आप लोग चैनल के साथ जुड़ जाइएगा। सब्सक्राइब वगैरह अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, समय नहीं गवाएंगे, स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को पहले प्रश्न के साथ। तो इसमें सीडीपी यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी के क्वेश्चन को करते हैं और ये हमारा पार्ट वन है सीडीपी का। निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है, ये बताना है आपको। Which pair is not right. सीखने का उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत किसने दिया था? देखिए, सीखने का उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत यह थॉर्नडाइक ने दिया था। थॉर्नडाइक ने प्रयास एवं भूल का सिद्धांत भी दिया था। किसका? प्रयास एवं भूल का सिद्धांत भी दिया था, यानी कि एफर्ट और उसको भूलने का सिद्धांत भी दिया था। सीखने का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत बी एफ स्किनर साहब ने दिया था और इन्होंने अगर बात करें तो इन्होंने चूहे पर प्रयोग किया था। किस पर प्रयोग किया था? चूहे पर प्रयोग किया था, बी एफ स्किनर। क्लियर है। और ये कौन थे? व्यवहारवादी थे। कौन थे? व्यवहारवादी थे। ये भी आपसे पूछ सकता है। और सीखने का क्लासिकल सिद्धांत ये पावलोव साहब का है। इन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया था। किस पर प्रयोग किया था? कुत्ते पर प्रयोग किया था। सीखने का समग्र सिद्धांत ये गलत है, ये नहीं है, ये युग्म सही नहीं है। तो सीखने का समग्र सिद्धांत क्लार्क हल का नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से किसका नाम सुजनन शास्त्र के पिता के नाम से जुड़ा है? सुजनन शास्त्र, देखिए यहाँ समझिए, सुजनन शास्त्र के पिता किसको कहा जाता है? क्रो एवं क्रो को नाजीना, रॉस को नाजीना, वुडवर्थ को नाजीना, गाल्टन साहब को कहा जाता है सुजनन शास्त्र का पिता। क्या कहा जाता है गाल्टन को? सुजनन शास्त्र का पिता कहा जाता है। तो सी टेट के लिए तो ये इंपॉर्टेंट है ही, बाकी यूपी टेट और रीट के एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा इस पर थोड़ा सा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है साथियों, ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकार की चर्चा किसने की है? ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकार की चर्चा किसने की है?
चलिए ग्रंथियों के आधार पर, वन मिनट प्लीज, हाँ जी, ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकार की चर्चा किसने की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों कैनन साहब ने की है। कैनन साहब ने ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकार की चर्चा की है। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सृजनात्मक सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है, ये किसने कहा? सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? कोल एवं उसका ना जी ना, डेबल का नहीं, डिहान का, क्रो एवं क्रो का। ये बिल्कुल सही हो जाएगा, option number D right answer है, क्योंकि क्रो एवं क्रो ने ही सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है, यह स्टेटमेंट दिया है, यह कथन कहा है। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न में से किस अवस्था से संबंधित है? विद्रोह की प्रवृत्ति, विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न में से किस अवस्था से संबंधित है? बाल्यावस्था से, शैशवावस्था से, पूर्व किशोर अवस्था से या मध्य किशोर अवस्था से? देखिए शैशवावस्था होती है जीरो से दो वर्ष की अवस्था। पूर्व किशोर अवस्था की बात करें तो ये होती है मतलब किशोर अवस्था से पहले की अवस्था, और मध्य किशोर अवस्था की बात करें तो ये लगभग मध्य किशोर अवस्था यानी ग्यारह से सोलह के बीच में जो एज होती है वो होती है। तो यहाँ पर बात करें विद्रोह की भावना पूर्व किशोर अवस्था में आ जाती है, लगभग सात से ग्यारह के करीब ये आपको विद्रोह की भावना देखने को मिल जाती है। लगभग इसका एग्जैक्ट टाइमिंग बोलें तो लगभग लगभग नौ से बारह के करीब ये जो टाइमिंग है ये पूर्व किशोरावस्था की टाइमिंग होती है, और इसी में विद्रोह जैसी भावनाएं, संरक्षण की भावनाएं उत्पन्न हो जाती हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर है। सीखने की वह अवधि जब सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नति नहीं होती कहलाती है। सीखने की वह अवधि जब सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नति नहीं होती क्या कहलाती है? सीखने का वक्र, ना जीना। वक्र में तो सीखता है कुछ ना कुछ, स्मृति, स्मृति में भी है, अवधान में भी नहीं है, लेकिन सीखने का जो पठार है, किसी भी चीज़ के बीच में पठार आ जाए तो फिर उसे रोक देता है। इसी प्रकार से सीखने यानी कि अधिगम की जो अवस्था होती है इसमें सीखने की प्रक्रिया, अधिगम की प्रक्रिया में उन्नति कहलाती है। तो ये क्या हो जाएगा? सीखने का पठार। क्लियर है? चलिए question number seventh, question seven है साथियों आपकी स्क्रीन पर। सीखने में प्रयास एवं भूल का सिद्धांत किसने दिया था? कोहलर। देखिए कोहलर साहब ने प्रयास एवं भूल का सिद्धांत नहीं दिया है। और यहाँ पर बात करें नैतिक विकास के सिद्धांतों की बात करें तो यहाँ पर नैतिकता की बात की है कोहलर साहब ने। आईपी पावलोव इन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया था और इन्होंने भी नहीं दिया है। थॉर्नडाइक, हाँ जी इन्होंने दिया है, गेस्टाल्टवादी तो होगा ही नहीं आंसर, तो थॉर्नडाइक यानी कि इन्होंने दिया था प्रयास एवं भूल का सिद्धांत। इन्होंने अभ्यास का सिद्धांत दिया, निरंतरता का सिद्धांत दिया और त्रुटि का भी नियम दिया था। क्लियर है, तो तीन नियम इनके द्वारा दिए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर एट है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत प्रतिपादन किया। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो देखिए हॉल साहब ने नहीं किया था, थॉर्नडाइक ने भी नहीं किया, हैगार्टी भी नहीं किया, बी एफ स्किनर, इनका नाम है पूरा बी एफ स्किनर, तो इनके द्वारा दिया गया था क्या किया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। क्लियर है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कोहलर निम्न में से किससे संबंधित है? कोहलर निम्न में से किससे संबंधित है? अभिप्रेरणा का सिद्धांत, नाजीना, विकास का सिद्धांत, व्यक्तित्व का सिद्धांत, अधिगम का सिद्धांत। तो अधिगम का सिद्धांत आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देख लेते हैं। बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कौन थे? बुद्धि के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कौन थे? तो थॉर्नडाइक ये तो नहीं है, बर्नर भी नहीं है, बी एफ स्किनर नहीं है, तो कैटल साहब हो जाएंगे। इन्होंने सिक्सटीन पी एफ कैटल का सिद्धांत भी दिया, तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान प्रतिपादक के, के प्रतिपादक हैं कैटल साहब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है साथियों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, शिक्षण हेतु मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके सुधार हेतु किया जाता है? शिक्षण हेतु मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके सुधार हेतु किया जाता है? मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रतिपादन। चलिए भाई लगाइए राइट आंसर क्या होगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सृजनात्मकता। शिक्षण हेतु मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके सुधार हेतु किया गया था? तो सृजनात्मकता के सुधार हेतु किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, गोलमैन किससे संबंधित है? सामाजिक बुद्धि, संवेगात्मक बुद्धि, आध्यात्मिक बुद्धि या सामान्य बुद्धि? गोलमैन किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों संवेगात्मक बुद्धि से। गोलमैन किससे संबंधित है? संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शेष से भिन्न है?
कौन से इससे भिन्न है? अधिगम के लिए अधिगम का सिद्धांत, समान अवयवों का सिद्धांत, डाइव रिडक्शन सिद्धांत या सामान्यीकरण का सिद्धांत। देखिए समान अवयव सिद्धांत, सामान्यीकरण का सिद्धांत, अधिगम के लिए अधिगम का सिद्धांत एक जैसे हैं, लेकिन भिन्न है डाइव रिडक्शन का सिद्धांत। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, संज्ञानात्मक संप्राप्ति का न्यूनतम स्तर है। संज्ञानात्मक संप्राप्ति का न्यूनतम स्तर क्या है? ज्ञान, बोध, अनुप्रयोग या विश्लेषण। तो सबसे निचले स्तर पर आता है ज्ञान। ज्ञान के बाद आती है बात किसकी? अवबोध की, अवबोध। फिर इसके बाद आता है अनुप्रयोग, फिर आता है विश्लेषण और उसके बाद आता है संश्लेषण। तो ज्ञान, अवबोध, अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण। क्लियर है? चलिए इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपकी स्क्रीन पर है। एक बालक जो साइकिल चलाना जानता है, मोटरसाइकिल चलाना सीख रहा है, यह उदाहरण होगा। एक बालक है जो साइकिल चलाना जानता है, वह क्या करता है? मोटरसाइकिल चलाना सीख रहा है, यह किसका उदाहरण होगा? क्षैतिज अधिगम अंतरण का ना जीना, द्विपार्श्विक अधिगम अंतरण का ना जीना, कोई भी अधिगम अंतरण नहीं ना जीना, ऊर्ध्व अधिगम, ये होगा आपका वर्टिकली, क्या होगा? वर्टिकल अधिगम का होगा। तो ऊर्ध्व अधिगम अंतरण का ये सिद्धांत होगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, निम्न में से कौन सा अधिगम का पठार का कारण नहीं है? निम्न में से कौन सा अधिगम के पठार का कारण नहीं है? लगाइए राइट आंसर क्या होगा? अधिगम के पठार का कारण कौन सा नहीं है? प्रेरणा की सीमा, विद्यालय का असहयोग, शारीरिक सीमा, ज्ञान की सीमा। देखिए ज्ञान की सीमा, शारीरिक सीमा और प्रेरणा की सीमा ये एक ही है और अधिगम के पठार के कारण नहीं है। लेकिन विद्यालय का असहयोग ये अधिगम के पठार का कारण नहीं है, बाकी सभी अधिगम के पठार का कारण है। तो ये तो बिल्कुल ही अलग सा दिख रहा है विद्यालय का असहयोग, यही ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B is the right answer. चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है, अधिगम अनुभव और प्रशिक्षण के परिणामस्वरूप व्यवहार में परिवर्तन है, यह कथन किनके द्वारा दिया गया? अधिगम अनुभव और प्रशिक्षण के परिणामस्वरूप व्यवहार में परिवर्तन है, यह कथन किनके द्वारा दिया गया? मॉर्गन और गेलेलैंड के द्वारा, नाजीना, बी एफ स्किनर नहीं, क्रोनबैक नहीं, गेट्स और अन्य के द्वारा। गेट्स व अन्य के द्वारा दिया गया था अधिगम अनुभव और प्रशिक्षण के परिणामस्वरूप व्यवहार में परिवर्तन है, तो ये किसने कहा? गेट्स व अन्य ने। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों क्वेश्चन नंबर एटीन, स्टैनफोर्ड विनय परीक्षण का मापन करता है।
स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण का मापन करता है तो व्यक्तित्व का, नाजीना, पढ़ने की दक्षता का नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं, बुद्धि का करता है। तो स्टैनफोर्ड बिने बिने का बुद्धि परीक्षण का सिद्धांत भी कहते हैं इसे। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन है, अंतर्मुखी व्यक्तित्व और बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया? अंतर्मुखी व्यक्तित्व और बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया? तो फ्रायड, युंग, मन और अल्पर्ट। देखिए सिगमंड फ्रायड के द्वारा ऐसा कुछ नहीं कहा गया, मन के द्वारा भी नहीं, अल्पर्ट के द्वारा भी नहीं, युंग साहब ने कहा था। अंतर्मुखी व्यक्तित्व और बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया है युंग साहब ने। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है साथियों। क्वेश्चन है, बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। बच्चों को के सामाजिक विकास को तो समाज के द्वारा ही प्रभावित होंगे, आर्थिक तत्व का उसमें कोई मतलब नहीं निकलेगा, शारीरिक तत्व का भी नहीं, वंशानुगत तत्व का भी नहीं। लेकिन बी ऑप्शन की बात करें इसमें तो सामाजिक परिवेश जन्य तत्व का, तो यही ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। सामाजिक परिवेश जन्य तत्व बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारकों में से एक है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, निम्न में से कौन सा शारीरिक विकास का एक प्रमुख नियम है? शारीरिक विकास का तो मानसिक विकास से भिन्नता का विकास ये नहीं होगा, अनियमित विकास का नियम नहीं होगा, कल्पना और संवेगात्मक विकास के संबंध से संबंध का नियम नहीं होगा, द्रुतगामी विकास का नियम, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। Option number C is the right answer. द्रुतगामी विकास का नियम ही आपका क्या होगा, शारीरिक विकास का प्रमुख नियम है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? इनमें से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, निरंतर विकास का सिद्धांत, परस्पर संबंध का सिद्धांत, समान प्रतिमान का सिद्धांत। लगाइए राइट आंसर क्या होगा। चलिए देखिए, निरंतर विकास का सिद्धांत, परस्पर संबंध का सिद्धांत, समान प्रतिमान का सिद्धांत, ये तीनों के तीनों क्या है आपके विकास के सिद्धांत हैं, लेकिन अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत ये विकास का सिद्धांत नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आपकी स्क्रीन पर है। विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं, यह कथन किसके, किसने दिया है? विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषता और नवीन योग्यता प्रकट होती हैं, यह कथन किसके द्वारा दिया गया? गोसेल के द्वारा, नाजीना, हरलॉक के द्वारा, मेरेडिथ के द्वारा या डगलस हॉलैंड के द्वारा?
तो ये दिया गया था आपका हरलॉक साहब के द्वारा। विकास के परिणामस्वरूप नवीन विशेषता, नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं, यह कथन दिया था हरलॉक साहब ने। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से किसने वर्गीकृत किया? मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से किसने वर्गीकृत किया? तो डेवर साहब ने नहीं, मैकडूगल, थॉर्नडाइक नहीं, वुडवर्थ नहीं, तो मैकडूगल साहब ने किया था। मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से किसने वर्गीकृत किया? तो मैकडूगल साहब ने वर्गीकृत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपकी स्क्रीन पर, किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवदान है, यह कथन है। यह कथन है। किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवदान है, यह कथन किसका है? तो ये कथन है डाम्बिल साहब का। किसका है? डाम्बिल का। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैंने आपको कितने क्वेश्चन कराए? 25 क्वेश्चन कराए और लगभग 16 मिनट की वीडियो में ये कंप्लीट हो जाएंगे। क्लियर? तो 16 मिनट में 25 क्वेश्चन, अगर आप इसी तरीके से प्रैक्टिस करते रहे, क्लासेस लेते रहे, तो आपको सीटेट के लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Central teacher eligibility test CTET की तैयारी करने वाला प्रत्येक स्टूडेंट, रीट की तैयारी करने वाला, यूपी टेट की तैयारी, सुपर टेट की तैयारी, बिहार टेट, राजस्थान टेट, दिल्ली में आपका डी ट्रिपल एस बी का एग्जाम, के वी एस का एग्जाम, हरियाणा टेट, ये जितने भी होते हैं उन सभी की आपको फ्री में तैयारी कराई जाएगी यहीं पर। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.